नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज नेशनल, आपके साथ मैं अभिषेक पांडे। बात करेंगे राज कुंद्रा को लेकर। जी हां, जिस तरीके से राज कुंद्रा की परेशानियां दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जा रही हैं और लगातार mumbai police उन पर शिकंजा कस रही है और उनका जो गोरख धंधा था, काला धंधा था पोर्नोग्राफी का, वो धंधे पर से अब एक कह सकते हैं रोशनी पड़ गई है और ये रोशनी पड़ी है mumbai police की स्पेशल टीम की। और लगातार इस पूरे मामले में छानबीन की जा रही है, जांच पड़ताल की जा रही है और वहीं दूसरी ओर हर किसी को इंतजार है कि क्या कुछ पूरा मामला है वो निकलकर सामने आए। लेकिन वहीं दूसरी ओर अगर बात इस पूरे मामले को लेकर करें तो कुछ नाम अब ऐसे भी हैं जो लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं और ये नाम है कुछ मॉडल्स के। उन्होंने सामने से आकर बयान दिया इस पूरे मामले पर। कुछ ने राज कुंद्रा पर आरोप लगाए, कुछ ने कहा कि राज कुंद्रा अश्लील फिल्में बनाते हैं, कुछ ने कहा कि राज कुंद्रा की ओर से न्यूड फोटोज मांगी गई, न्यूड ऑडिशन की डिमांड की गई। आपको बता दें कि 5 नामों की लिस्ट है मेरे पास। इसमें सबसे पहला नाम सागरिका सेन सुमन का है, जिन्होंने कहा कि न्यूड ऑडिशन जो है वो राज कुंद्रा की ओर से मांगे गए थे। यानी कि सीधे तौर पर उन्होंने राज कुंद्रा पर आरोप लगाए और कहीं ना कहीं यह आरोप लगाया कि राज कुंद्रा पोर्नोग्राफी को बढ़ावा दे रहे थे। और दूसरा नाम पूनम पांडे का है। जी हाँ, अगर बात पूनम पांडे को लेकर करें तो पूनम पांडे जो है हमेशा लाइमलाइट में बनी रहती हैं और अक्सर कुछ विवादित पोस्ट करती रहती हैं या फिर Social media पर अपनी पोस्ट के जरिए वो काफी ज्यादा सुर्खियों में बनी रहती हैं। और यहां पर उन्होंने राज कुंद्रा पर यह आरोप लगाया कि धमकाकर कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया गया उनसे। जी हां, यानी कि यहां पर जोर जबरदस्ती भी की जा रही थी। तीसरा नाम इस लिस्ट में Gehana Vasisth का है और यहां पर अगर बात की जाए Gehana Vasisth को लेकर तो उन्होंने राज कुंद्रा पर आरोप नहीं लगाए हैं। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना कि राज कुंद्रा पर उन्होंने आरोप नहीं लगाए। उन्होंने बचाव किया और कहा कि हॉटशॉट जो एप्लीकेशन है जिसको लेकर राज कुंद्रा इस वक्त फंसे हुए हैं, उस एप्लीकेशन में कुछ भी अडल्ट कंटेंट जो है था, लेकिन कह सकते हैं कि बोल्ड सीन थे लेकिन पॉर्न सीन्स नहीं थे, यानी कि पोर्नोग्राफी नहीं थी। बोल्ड सीन और पोर्नोग्राफी को लेकर उन्होंने समझाया कि उस ऐप पर बोल्ड सीन जरूर थे लेकिन पोर्नोग्राफी नहीं थी। तो ऐसे में Gehana Vasisth ने राज कुंद्रा को बचाया है, उनका बचाव किया है, उनके पक्ष में बयान दिया है। और चौथा नाम इसमें शर्लिन चोपड़ा का है। जी हाँ, शर्लिन चोपड़ा ने यहां पर पूनम पांडे पर तंज कसा है। जिस तरीके से शुरू में हमने आपको बताया कि पूनम पांडे अक्सर सुर्खियों में रहती हैं, कभी अपने बयानों को लेकर, कभी अपने पोस्ट को लेकर। और यहां पर शर्लिन चोपड़ा ने कहा कि पूनम पांडे को उन्होंने जवाब दिया और कहा कि मामला सामने आने के बाद मैं भागी नहीं थी। यानी कि पूनम पांडे की ओर से शर्लिन चोपड़ा के ऊपर यह आरोप लगाए गए कि जैसे ही यह पूरा मामला निकलकर सामने आया तो शर्लिन चोपड़ा भाग खड़ी हुई। लेकिन अब शर्लिन चोपड़ा की ओर से भी बयान सामने आ गया है और उन्होंने भी सीधे तौर पर पूनम पांडे पर पलटवार किया है। अब देखने वाली बात यहां पर यह होगी कि पूनम पांडे इस पलटवार का जवाब किस तरीके से देती हैं और किस तरीके से अपना पक्ष एक बार फिर रखेंगी। और इसमें पांचवा नाम है पुनीत कौर का। जी हां, पुनीत कौर का नाम है इसमें। उन्होंने बेहद सरल जवाब दिया, उन्होंने बेहद न्यूट्रल जवाब दिया। उन्होंने कहा कि काम के सिलसिले में उनसे भी राज कुंद्रा ने संपर्क किया था, राज कुंद्रा की टीम ने उनसे संपर्क किया था। तो ये वो 5 नाम है। एक बार नाम मैं आपको फिर से बता दूं, सागरिका सेन सुमन, पूनम पांडे, Gehana Vasisth और शर्लिन चोपड़ा और पुनीत कौर। ये वो 5 नाम है मॉडल्स के जो इस वक्त सुर्खियों में बरकरार हैं और लगातार जिस तरीके से राज कुंद्रा फंसे हैं उसके बाद से लगातार ये नाम भी चर्चा में शामिल है। लेकिन अब वहीं अगर बात ऑडियंस को लेकर कर, जनता को लेकर करें तो हर किसी को इस वक्त जानना है कि आखिर क्या कुछ पूरा मामला है, किस तरीके से इस इंडस्ट्री में राज कुंद्रा घुसे, क्योंकि जाने माने बिजनेसमैन है, आईपीएल में वो अपनी टीम भी रन कर चुके हैं, उनके तमाम प्रोडक्शन हाउस चलते हैं, पिक्चरों को प्रोड्यूस किया है उन्होंने, तमाम शो उन्होंने टीवी चैनल पर प्रोड्यूस किए हैं और उसके बावजूद पोर्नोग्राफी के बिजनेस में वो कैसे घुसे, इस समय बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज नेशनल। धन्यवाद।